नमस्कार दोस्तों वेलकम ब्याख वीडियो आज हम vaisई वीडियो में बात करने वाले हैं स्ट्रगल के बारे भाइवी तो हम बात करेंगे आज इस चीम की €11 के बारे में देखेंगे इस से वीडियो में कोन कोई-गे यहां पर इनकी टीम से खेलने वाले हैं sweeter तो फिलाल तो वीडियो के साथ एन तक बने रही है चैनल को सबस्क्राइब करना मत बूलना तो सबसे पहले बढ़ता है अपने टॉपिक जोड़ कर लेते हैं यहां पर रोयल चैलेंजर बैंगलोर के अपर वीकेट कीपर देखने के लिए मिन सकते हैं लोगँ वह अनुजरावत है दिनीशकार मही बात करें इनकी टिम वह काफी जाद अच्छा-गास होता है पावरफुल बैट्समें होता है तो देखते हैं अब की बार को इनोंने स्लेट का रहें तो बेट्समें में है इनके पास वाफ दूपलैसी ग्राट कोली रजट परिदर सुयष प्रभुदेशाई शोरब चोहान मनीपाल नमोर ग्लेन मैक्सवल तो यह है बात करें अगले ओल्ड राउंडर्स में और राउंडर्स में क्या होने वाले तो इनके पास ओल्ड राउंडर्स में है मनोज बंदागी है तोम करण सुअपनील सिंग विल्जक येख कैमरुन ग्रीन वहीं बात करें अब अब ओल्ड नाउंडर्स के बात करते हैं इनकी टीम में तो आदो इनकी टीम के फास बोलर्स में है है अक्षादीब मोहमा सिराज राजन कुमार जीशी ट्रोफी अलजारी जोसिफ लोकी फर्गिशन एंड यस दयाल देखो यह है इनकी पूरी स्कोर्ट जो की बनी है अलग-अलग विभा हुए बटी है वाश बोलर स्पिनर ओलाउंडर बैट्समैन एंड विकिट कीपर के प्लेयर होने वाले जो टीम में स्लैक्ट होने वाले है तो नंबर बन पे तो हो सकते है फाव डूपलेसी जो की आर सीबी के अपकी बार कपतान है पिछली बार भी थे फाव डूपलेसी काफी अच्छे बल्लेबाज है ओपनर के रूप में मुझे ऐसा लगता है बही सबसे बोने के है रजस जो की अब य treasury काफी ज्यादा मजबूत बल्लेबाज है और काफी ज्यादा अपनी टीम में बल्लेबाजी जो और मजबूत करते हैं 2023 लफ्यell होने वाले है जोकि फ्रूप जैसे का से बल्लेबाज कहली को यहां पर ये गेंडबाजी लेवाजी दोनों तर पर टीम को सपोर्ट करने वाले हैं बात करें आठवे नंबर पर करन शर्म होने वाले हैं करन शर्मा होने वाले हैं अपनी टीम से जो कि मुख्षे-गेंद वाजी की तरफ से अपनी टीम को सपोर्ट करने वाले हैं बात करें ग्यानोंबाजी को सपोर्ट करते हैं तो पाइं मेरे को लगता कि इसमें कुछ है यहां पर यह प्लेयर वो इंफोर्मेशन सेयर करो कमेंट बोक्स में जाकर वीडियो पसंद आज तो लाइक करना चैनल को सब्स्राइब करना फिलाल तो मिलते हैं अगली वीडियो में फिलाल हम लोगों काफी सारे और भी टीम की प्लेइंग 11 बना